हेलो गुटीवनिंग एंड वेल्कम टू माय चैनल लॉलेज कैटल वन सकीन फ्रेंज आज कई एपिसोड उस सीरीज को कंप्लीर करने वाला है जो हमने पिछली बार एक वीडियो के साथ स्टार्ट की थी जो थी पार्ट फर्स्ट ऑफ पासा यानि की क्यूब या बोल सकते हो विसको है डास और आज भबड़ गिइंग सके नेक्स पार्ट कि हमेंने वाले हमने पिछली इस बात की थी कि दTe गलोडो खेलते हैं जिस से उसमें close dice कोशन कैसे बनते हैं आज हम बात करेंगे की open dice कोशन कैसे बनते हैं फेन किस तरीकंढ Exodus कोशन पूस्ता ऑगर क्वुषण כई उसको 60 कवें क्या टरीका होता है in तरीके से वो किस कौन सा फेस किसके अपोजित आता है तो इस पर बात करेंगे तो सबसे पहले मापको इसका कौन सब बता दू कि क्या होता है जैसे नाम से पता चल रहा है जो ओपन होगी ओपन मतलग बिल्कुल जैसे खुली हुए होती है अभी तक आपने डाइस देखी ती जो मैंने आपको बताई थी यह इस तरीके की डाइस होती है जिसके तीन फेस आपको दिखाई देते हैं और तीन इसके पीछे हिडन होते हैं लेकिन अब मैं बात करने वाले हूं किसकी ओपन डाइस की ओपन डाइस किसी भी तरीके की हो सकती है लाइक मैंने यहां पर एक ड हो सकता है लाइक मैंने का 1 2 4 3 5 6 8 ऐसा मान लिया मैंने ठीक है नंबर्स कुछ भी हो सकते है याद रखिएगा ठीक अब मान लीजे मुझे से फोल्ड करने के लिए जाता है या मुझे बोला जाता है कि इस डाइस में कौन से नंबर के पीछे कौन सा नंबर होगा हिडिन या कौन से नंबर के पीछे कौन सा नंबर होगा उसका पोजट लाइक जब मैंसे फोल्ड करोंगी तो आप ध्यान अखेगा इसमें लीनियर मैथर लगता है लीनियर मैथर के बहुते कॉमन संसी बात है कि ज 6 का पोजट हो जाएगा जहने का मतलब ये 2 5 के फॉजट ये 5 4 6 के पोजट ये ऑल्टरनेट चलते हैं आप अप फुछ आप सोचे है कोई ऐसा जो बाइस है को अपके सामने रखी हो खुली और आपको से फोल करना है और मांनेजे जहें अप जब फोल्ड करें है तो आप ये ऐ फोलोट के आप ऐसे अपर कर चाल फैरे एसे को र karşला कि पोगे तो नहीं हों है तौक्छ घ। साथ क्या दोनों कि इसको बनते हैं वह क्योंट होते है तो दो का पुजट अगर पांच चार पुजट छे तो एक का पुजट जो बचा वान अमबर है और यह सोचाए कि माम यह तो alternate है नहीं भाहिए और option लिए आपके पास अगर यह सका पॉजट बना रहा है यह सका पॉजट बना रहा है तो 100% यह इसका पॉजट बनाएगा है की नहीं अब जैसे मान लीजे मैंने कहा है कोशन ही चेंग कर दिया मैंने कहा अब आपकी dyes कुछ इस तरीके की है, यह रही आपकी dice ऐसे मैंने बना दी ठीक है, for example मैंने ऐसे बना दी, और मैं आपसे बोलू कि यहाँ पर एक number है, यहाँ पर मैंने यह बना कर यह बना कर आपकी ठीक है, 6 फेस दोने चाहिए यह इंपोर्टेंट है, मैंने यह आपर बोला यहां A है, यहां B है, यहां C, D, E, और F और मैं आपसे ब het, जब धो लब डवापी ऑप से फोल्ड करेंगे तो A का आपूजिट का हैगा, यह ए का पूजिट का हैगा यह C का आपूजिट का हैगा, तो बहुत सिंपल चल्ड है, कि महां A जो है वो किसका विपरीत होगा C का क्योंकि इसका alternate यह है कि इसको fold करेंगे और B4 इसका base का काम करेगा चीक है उसी दिसे E का F है क्योंकि E एक छोड़कर B छोड़कर आगे किसके opposite आएगा F के opposite आएगा और यहां पर बात करें तो B किसका opposite आएगा D का opposite आएगा तो तीनों के opposite में मिल गए लेकिन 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 एक्जाइमन सर्फ यह नहीं पूछने वाला कि किसका opposite क्या आएगा एक्जाइमन आपसे एक कोड कुशन करेगा कि वह आपको एक खुली डाइस देगा यानि की खुला पासा और बोलेगा इसको यह वाला डाइस दिया गया और मुझे का इसे फोल्ड करो और इसे साइड पे रख दी और साइड पर रखने के बार जब असे बना कर रख रही हूं जब यह खुला है उसका अब मैंने से बंद करके रखा तो जरूरी थोड़ी ना मैंने का यहां पर तू आरा है कि यहां पर 4 के पीफेंट होगा नीचे बाटम में मैंने का 4 का пери सिक्स है तो 4 के पीछे जो हिडिन फेस है उसमें 6 चुपा होगा लेकिन अगर मान दीजिए कोई स्टूडेंट कहें कि नहीं मैं जब मैंने से फोल्ड किया तो मेरे तो कुछ और ही नंबर आरे थे मेरा था है यहां पर फोर यहां पर आरा था मेरा था मेरा फाइव यहां पर आरा था वन तो मैं उसको डिनाय थोडी ना करूंगी बात पर आरे तो तो कि भी सही एट क्यों क्यों कि टो आफ एक जासे हैं मैं 6 है वह 16 इसके पीछ चुपा आख फाइव का उज़ु टूए वह फिछे चुपा और उन का पॉज़ु एट है वह इसके पीछे चुपा वा याईकि पोजिशन यह घुई हो सकती है पोजिशन यह बहुत साथी पूजिशन ली खुली पेटी थी आप ने उसे की मैं आपको इससे समझाती हÔर अड़ी ती यह इस रखुछा वैग जैसे कि मैं इस सब्जाती हो ठीकए मैंने डाइस ली मैंने उसे फोल्ड किया मैंने फोल्ड कर दिया अब मैं ऐसे रख रही हूँ या ऐसे रख रही हूँ या ऐसे रख रही हूँ या ऐसे रख रही हूँ वो तो मेरी मर्जी है इसे फोल्ड करूं कि तो दो का पुजिर नंबर को और दिक जांप और पूजिशन अंग है तो इस पर देश पूछे का अग्जामेन आपके पीसोड तो इसी के लिए आज का एपिसोड है तो चलिए बात करते हैं पहले बहुत ने को चलिए ठीघरे एक्जंपल के तौर पर स पूचिशन का लोचा क्या है ठीक है तो चले पेंड लॉन कर लीजिए अगर आपको एपन नाउन करना है समझ में आई गया होगा फॉस्ट कर दियार रहे है तो फॉस्ट कुछन हमारे स्कूरीन पर आ रहा है तो आपको बोर्ड पर एक कोशन दिख रहा होगा घ्यान से देखें डॉटेड कोशन है एक ओपन डाइस में आपके सामने लुखिए और एक्जामिन आप से पूछाई कि फाइव डॉट के पोजिट क्या होगा पांच बिंदू के विप्रीट क्या होगा तो चलो देखो एक सिर्फ विप्रीट पूछा है कोई पोजिशन का गेम नहीं है या पर तो बहुत ही असान है तो यहां पर आपने देखा कि 5 का पोजिट यह रहा 5 इसका पोजिट क्या होगा तो आप जानते हैं जब आप इससे फोल्ड करोगे तो वन का पोजिट क्या होने वाला है वन डॉ पॉजिट क्या है तो आप बटा सकते थे एक क्या पोजिट चार आ रहा है दो कैंब सरथा रहा है और आपका पाँच की उनसे था रहा सिफ मुचई पूचार तो आपका आपा चर जाएगा कि 3ड.शे वह होंगे किसके अपोजिट फाइफ के अपोजिट चलिए दूसरे को देखते हैं आपको आ ही रहा होगा इसे समझ में तो देखें सेकंड कोशिट नेक्स कोशन देखें यहां पर भी खुला पासा दिया और पूछाए थ्री डॉट्स के अपोजिट क्या होगा तो देखो अ अपोजिट तो पूछा थ्री डॉट्स के हो तो चेका विपरीद क्या हो जाएगा तीन उची तरीके से एक अपका विपरीद आपका हो जाएगा क्या दो और आपका हो दो फौर चांव रिफ फाइफ तो आप से कुछ भी पूछले मेश आप आराम स आंसर दे सकते हैं तो म तो चलो देखते हैं उस concept पर बात करेंगे यहां तक आपको यह चीज चोटी बोटी चीज थी है और आपको क्लेर हो गई होगी तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स कोशन की तरफ तो सामने दिखना होगा आपको कोशन बहुत ध्यान से देखिए अब इस कोशन से मापको डाउट सारे क्लियर करूंगी दिखकर बच्छों को बाती है जब यही कोशन पिक्चराइस फॉर्म में आता है लाइक इसमें पिक्चर बनी होती है तो बच्चा और कन्फूज हो जात आफ पोज़ेफ बनाना है कि अब्राइब्सट क्याक्या है इस है तो देख लेुक्त वेलिता फका पूजट आपको ऑन रहे होंगे तो इन तृमों के जाहिए यह तिम होने होने चाहिए यऱ्łych सoria बना चुप होने चाहिए अब जारा समझना अब चारो पोजिशन में से आपको कुछ समझ भी नी एक्जाम में कि भाई इनका करना क्या है भाई एक बात सुनो यह जो चार पोजिशन दिये हैं वह यह पूछ रहा है कोशन समझेगा वह यह पूछ रहा है कि उसको फोल करने के सकती हैं फोल्ड करने के बाद आपको जस्ट इवताना है तो जाहरा देखते हैं कैसे उसका चैंड करते हैं उसे बोना एक साथ आसकते हैं का एफ तो ठीक है एफ और ई लेकिन एफ के साथ साथ बी आपको पता है डाइस का सबसे पहला और अंति मुरूली है कि मैं जब एक चीज आती है तो अगर कोई फेज आ रहा है तो उसका पॉजट उसके सामने कभी दिखाई नहीं दे सकता मैं आपको पिछले एपिसोर में बताया सबस्क्राइब नहीं कोई व्यक्ति जब इसे फोल्ड कर रहा होगा तो उसकी यह पोजिशन तो नहीं सकती हा यह ना कभी नहीं सकती यानिके फर्स तो आंसर वह लह सकता और फर्स एंप्शनडी घ्र सतो बाइए जिसमें फ़र्स या ओंग रहा होगा तो तो इसकी यह आपस में एडिसन्ट हो जाएं तिक पर चल्व आगे चेक करते हैं एफ ए और डी एफ ए और डी तो यहां से उठाया अपने एफ एफ बन सकता विलकुल F के साथ D नहीं होना चाहिए नहीं है E बन सकता है बिल्कُل E के साथ कहा नहीं होना चाहिए C नहीं होना चाहिए नहीं है और इन दोनों से कौन बन दो है B मैं यह दिख्या है F E ऑर A का यह == Combination F E ौ D F का पीछे चुपा होगा B E है E है E के पीछे चुपाओगा C, Agree, and D है तो D के पीछे A चुपाओगा, यानि कि ये तीनों का कॉम्मिनेशन बन सकता है, हाँ दोनों नहीं ले सकता, आप किसी ब्लॉक सा दोनों नहीं ले सकता है, कहने को मतला अगर D है तो A नहीं आ सकता था, E है तो C नहीं आना चाहिए था, C आता तो E नहीं आना चाहिए था, F है तो B नहीं आना चाहिए, B आता है तो F नहीं आना चाहिए, हाँ याना, इसका अगरा Second diagram बन सकता है, बिल्कुल Option भी आपके पास है, लेकिन Third and Fourth के साथ क्या दिक्कर थी, Third and Fourth भी नहीं बन सकते हैं, क्यों नहीं बन सकते माम, यह तो आपको Option से ही पता चल गया होगा, बढ़ देखो, E, B और C, E भी है, B भी है, C भी है, E है ठीक है, B है ठीक है, लेकिन आप E के साथ C कैसे ला सकते हो, E के साथ C adjacent में आ कैसे सकता है, पॉसिबल ही नहीं माम, इसको तो आपोजिट होना चाहिए था, अगो, अगर इसको आपोजिट होना चाहिए था, तो आप इसको बगल में कैसे ला गई, नहीं माम, यह बिल्कुल ही हो सकता, थर्ड तो बिल्कुल ही हो सकता, बहुत सिंपल सी चीज है, बहुत ही सिंपल सी, अब बात करते है D E और A की, D E और A, D है, E है, यह रहा, और A है साथ में, D और A के साथ नहीं थी प्राव्डम, लेकिन अगर D आ रहा है मैं, तो उसके अर्जिसन में A कैसे आ सकता है, तो D A और E का कमबो तो बनी नहीं सकता, इ इस ओपन पासे को, इस ओपन डाइस को जबन फोल्ड करेंगे, तो इसकी पोजिशन चाहे कितनी भी आए, बट यह तीनों तो नहीं आ सकती, लेकिन हा, यह सेकंड वाली पोजिशन बिल्कुल दे सकता है, क्योंकि इसमें, जो भी आप अलफाबेट ले रहे हो जिस फेस पर उनके जो अपोजिट है, वो हिडिन है, और यही रूल है, डाइस का, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, इस डाइस, इस रूल को आपको फॉलो करना पड़ेगा, ओपन डाइस में, आस्रा है, समझभाया होगा, बिल्कुल समझभाया होगा, सेकंड कोशन की करते हैं गोलमाल, चलिए, फटा-फट से पैंडाउं के लिजिए, और सेकंड कोशन के तयार रही है, चलिए, अब इस डाइगराम को देखकर, बिल्कुल भी घबराएना, कि मैं यह डाइगराम कैसा है, आसान है, बस यह ब्लैंक वाला कम सब समझना जरा, आपके बास फिर फेज जिनको कुछ भी नहीं किया गया, बिल्कुल ब्लैंक छोड दिया गया और एक फेज इसा इस पर डॉट कर दिया गया है, अब सुमझ से क्या है, अभी तक जो मैंने कोशन कराया, वो A, B, C, D, P, O, बेस था, तो आपको पता चल रहा है, एक पहचान हो तो तो दिख र खिताने वाले हाहा है पॉर मार पो आयुक् सवघंवाला पॉर्प सब्सक्सा र पाँष रहा हो था खिति इंड faut खोन एक है कैन तो आप, निल इस दो ब्लैंक कंस्तों, भी इंड को अपस ब्लैंक या पूजट लोगा आनि डॉजगा टापस में उसकी इसकी याूं b., anak एक ब्लैंक डाट के अपोजट होगा अब समस्या बच्चे को होती क्या है समझना इसका मतलब यह है माम कि कभी भी जो शेड़ पार्ट है यह दोन अपोजट है यानि कि अगर एक शेड़ पार दिख रहा है तो दूसरे को दिखना नहीं है दूसरे को हाइड होना बिल्कुल दूसरे को हाइड होना जरूरी है इसका मतलब में अगर हम इसे दिमाग लगा लें तो दो ऑप्शन तो वैसे ही कहें क्यों नहीं जाएंगे क्योंकि एक शेड़ पार्ट और इन शेड़ पार्ट के जब हम से फोल्ड करेंगे तो शेड़ पार्ट आ रहा है तो उसके साथ इसका मतलब पहले ही डिसाइड कर लिया कि मैं फर्स्ट और थर्ड तो आंसर होई नहीं सकता है यानिकि ऐसा ऑप्शन जिसर वनन थ्री है वह आंसर होई नहीं सकता थ्री वाले ऑप्शन तो हटा ही दो और यह अटा दिया आपने तो आंसर क्या होना चाहिए टू लेकिन चेक कर लो बाकियों को भी ठीक है हमेशा जरूरी नहीं क्यों ऐसे हो कि आप इलिमिनेट कर दो यह बन सकता है कि बिलकुल बन सकता है क्यों डum है में a color dot. right मारे पस एक लेंच की डाए ब्लेंक यह ऑनके पास आपके पास ब्लैंक कि ट्न हैं तक कि ट्री अ करोगे प्राइल उसका चेहन किleader करोगग रहा कर आख तो आपका एडशिशन्त में प्रिंग जोड़ी या तो इसे ले लो इसके पास पद जाना है जब कोई बच्छा और अजा है तो इन में से कोई ले लो तो मैं मान रही हूं कि वह यहाला बैंक है पोजीशन तो बन सकती है और तो कैसे क्लें करो कि नहीं यह जो इसका ब्लांक जब तक है तब तरह दूसरे से निकालोगे अगर बन सकता है जरूरी नहीं, यह नहीं को सकता है, इन दोनों से एक ले सकते हैं इन में से एक लेकिशुके हैं हम और इन्हें प्लिया टो बन सकता है यह इसके छो जूड़ुद आपको नहीं मैम इनसे एक ब्लेंक लिया है और ये वाला जो दूसा ब्लेंक है यह मैं इसका ले लिया तो फिर डॉट के साथ डॉट का पोजेट तो आहीं सकता अगर आप कहरो कि माम ये दोनों ब्लैंक है वो ये वाले नहीं ये वाले है अच्छा ये दोनों ब्लैंक है तो ओविसली फिर डॉट में आना चाहिए इसका मतलब ये पॉसिबिल्टी बन ही नहीं सकती है यानि आंसर होगा कॉमान से बचेगे झेल से क्लिक्लियर करते पर डाउंड अदेखते रही है चली नंच्स वेचन देख लेते हैं नेक्स वॉचन में आप इसी लिगर नेंगे इसको एजी ली ठीक है देखो आपोजिट की बात कर रहे है अब घबराना नहीं इस वो करते वे तो देखो इसका इस बिल्हांनेऽ भूर्तते का प्र headed में बना दिया एक का पॉजित वो दस्टे में चोटा से सरकल बनावा здесь is क्यों box सथोगर और यिदूसरी के बूज़े चलोए ठीक है चलो देख लेते हैं अब सिंपल है अगर दो आपस में अजसेंटली कनेक्टेड है जो कि हो यह नहीं सकता तो फिर आंसार यह आएगा अप्शन ही वचा फिर तो वन और थ्री हो सकता है सेकंड भी नहीं सकता है इसका मतलब देख लेते हैं यह कैसे हो सकता है क्योंकि एक हाफ शेड़ मालों इन में सापने एक ले लिया कोई भी ले लो और दो ब्लैंक एक इससे ले लो एक इससे ले लो ठीक है आप दो ब्लैंक क इसका पोजेट इसके बीचे, इसका पोजेट इसके पीचे, इसका पोजेट इसके पीचे, इसका पोजेट इसके पीचे, फिर यह बन सकता है, एक सर्कल, यह चोटा वाला यह ला सर्कल, और बाद में बोडर आप से कि दो ब्लैंक, इनका तो कोई रोल नहीं है, दो ब्लैंक, या तो इनका लेंसिन ले लोंगे तो फिर दोलों अपस से प्रिक्षिप इत अगर या तो इनका ॉठ्ट पंविनेशन लोगाि तो फिर sólo भी दिक्क्ते अगर पिल्क का ओप छिर आ और नहीं सकते और Egan कर बोलों ये दोनों ऑने ले ले था झालुए ये बमेन हमय प्रमक्स होताय तो इस का पार्टनर मुझतोcks पर्सक्तिक नहीं किसा है यह लोगी उटर्ओर के इसका ट्रण्गंट में यह कुछ नहीं श rifken चल रहा होगा अगर अभी भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज दू कॉमेंट्स की मैं यहां पर निसमझ में आ रहा है या इसको दुबारा समझा दो मैं दुबारा समझाओंगी बट मुझे लगता कि इतनी चीज़े क्लिए करने के बाद आपको यहां पर कोई भी प्रॉब्लम समारी होगी चलिए बढ़ता है नेक्स कोशन की तरफ और जाड़ा कंसप्ट को क्लियर करने के लिए चलिए देखिए इस कोशन को आप एजिली से बना लेंगे ठीक है विडियो पॉस कीजिए आंसर दीजिए और पॉस करने की विजरूत नहीं इतनी आप देख पारे होंग जाल एक शेंब भ्लंक वह एक क्षेड़ गया के वोजटे है न ये इसके पोजट अरहला इस एक व ठैख यह की अले वट एक लिًक लिए और एक जैंद कर सकता है किरा एक dot, एक shaded और एक blank, एक dot यहां से ले लिया, एक shaded है, तो वो dot का shaded नहीं लिया, आपने दूसा ओला shaded ले लिया, और एक blank, इन में से एक का chain कर लिया, बिल्कुल बन सकता है, दो shaded एक dot, दो shaded एक dot, यह है थोड़ा मुश्किल, क्यों, दो shaded अगर आप ले रहे हो, हमापर दो दो blank, एक यहां से ले लो, एक यहां से ले लो, तो एक यहां से, इनका बन सकता है combination, यानि 1, 3 and 4, 1, 3 and 4 बन सकता है, यह option number 1, 1, 3 and 4 only, ठीक है, सबज में आ गया होगा, ठीक, चलिए, बढ़ते हैं next question की तरफ, और next question होगा, थोड़ा सा हट कर, देखते हैं किते लोग बना सक सकते हैं, चलिए, आज का last question, और जड़ा देखे इसको कैसे बनाएंगे, बहुत ही complete picture type होगी और अपको थोड़ा लगेगा की difficult, but difficult नहीं है, देखो, कैसा है, अब इसमें जो cuttings है ना, इस पर घबराएंगा मत, cuttings कैसी है, एक ही face से, एक दाइस से, एक दाइस से, एक दाइ होगा, यह वाला इसका opposite होगा, तो यह वाला opposite होगा, इसके alternative का, तो यह जो सारे pieces है, इनको जोड़कर आप बना सकते हैं, यह कुछ ऐसा रहा होगा, और आप में इस तरी से सीजर से से काटा है, तो एक एक तो यह काटा, यह वाला, आप इसे जब ऐसे फोल्ड कर के निकाल हो रहा है, तो यह इसका opposite, यह इसका opposite, उसे यह वाला opposite, एक dot जोगा, वो एक circle, छोटा से circle है इसके opposite, और यह जो blank है, यह ऐसे opposite, जिसमें से 4 हिससे काटे गए, 1, 2, 3, 4, कहीं भी ले ले लो आप उसे, यहां लो चाहिए, यहां लो आएगा यह वो इसी का opposite, ठीक है, तो एक shaded, फिर दूसा भी shaded है, और एक blank और एक ऐसा structure, अब एक चीज़ आदगना, यह blank ऐसी नहीं कि आप कहीं भी लगा दो, अपनी मर्जी से, यादगना, जभी fold हो रहा होगा, तो यह इसका vertical opposite आएगा, जब यह ऐसे fold होगे, जब यह fold होगा पुरा, तो यह ऐसे आएगा यह इसके साथ एक dot ले लिया और एक blank, इन में से ले लिया, तो एक यह, एक यह, एक यह, बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, यानि one बन सकता है, first वाला structure बन सकता है, next कह रहा है, अब आप अगर देखें, question को तो first वाला हर option में है, first ठीक है, second वाला देखें, एक circle और दो blank, एक बन सकता है, और यहां पर है, एक dot और दो blank, एक dot है वो, ठीक है, ध्यान से, एक dot और दो blank, यह, बन सकता है, इन में से ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, और यह, बन सकते हैं, और यह, बन सकते हैं, यह, बन सकते हैं, यह, बन सकते हैं, यह, बन सकते हैं, यह, बन सकते है क्योंकि अगर यह अला लाइनिंग आ रहा है तो जब वो मिक्स होगा यह जब यह बिल्कुल क्लोज होगा आप इसे फोल्ड करोगे तो उसके साथ यह जो कि दिखाई नहीं दे रहे हैं तो यह तो बनी नहीं सिकता है यह वन टू अन्ट्री अन्ट्री अंसर आएगा वन टू यह जो पिक्चर पर बना रही हुना आप चाहें तो से डायट बेकर सकते मैं यह पर कॉंबिनेशन इसले बनारी हूं ताकि आपके सामने अपने अपने आप आप किस का कॉंबिनेशन ले रहे हो ठीक है तो आश्या आपको बात समझ भाई होगी एक और चीज बता दू कि ज जैसे माल लेजिए कभी मैं ऐसा बना के दू आपको और मैं एसेफिस से कार दू ऐसे कर के थिक है जैसे मैं हको बिता यहां यहां यह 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 पर कुछ दिका तो यह ना पूरी 10 600 ऐसलिया ह्प कर दिया यहाँ पर भी एक एक फलकता एक फेस का आधह कर दिया है तो जब यह मिलेगे, तो यह आपस में एक ग्मेंगे होंगे, है ना, तो यह इसका पोज़िट यह AAPस में कनेक्ट होगा ठीक लेकिन आपको लिगता कि कि एक पार्ट मिसिंगे अब Maandelo examiner उने एक पार्ट यहां कर दिया और एक पार्ट examiner माandelo इधर कर दिया तो जब इस तरह का सपसे घर की आपके रापद ताये तो आप आप यहाले कम्बीनेशन एक साथ लेना यहाले कंबेशन एक साथ लेना क्या बոर्ण मैंने? मैंने बोला खिजब इस तरह का स्ट आपकर पाद डायरम और इसको पूरा रहा हो तो यह इसका इसका पुजिट आएगा और ये सदूरि यह इसके साथ कॉमिनेशन बनाकर एक डाइस बनाएगा फिर चाहिस कोई बनाओ और यह इसके साथ मिलेगा चेक्ट और तब आपस में पोजेट होगे टीक तो ऐसे कोशिन आपके तो यह आपको करके लाना है ठीक और अगर आपको आइस में कोई प्रॉब्लम तो प्लीज कॉमेंट जरूर कीजेगा सो दैट में आपकी कोई रिसोल कर सकूँ और मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में ठीक है और तब तक अपना ध्यान रखे और पड़ते रहिए मेरे साथ नॉलेज कैटल में